आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम कढ़ाई में एकदम परफेक्ट पाव बन कैसे बना सकते हैं, वो भी बहुत आसान तरीके से, और ये बहुत ही अच्छे बनते हैं। घर के पाव बंस बहुत ही टेस्टी बनते हैं और ये बिल्कुल हाइजेनिक तरीके से बनते हैं, तो इनका जो स्वाद है वो और भी अच्छा आता है और ये हमारे हाथों से बने होते हैं तो हमें खाने में भी अच्छा लगता है। तो चलिए आज की ये बन की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और सारे tips एंड ट्रिक्स जानने के लिए वीडियो को कंप्लीट देखें। तो सबसे पहले हम एक बर्तन लेंगे और इसमें डाल देंगे गुनगुना दूध। हमें यहाँ पे दूध जो चाहिए होगा वो गुनगुना चाहिए होगा, यानी वार्म चाहिए होगा। ठंडा या फिर बहुत ज़्यादा गर्म दूध नहीं लेना है। दूध डालने के बाद हम इसमें शुगर डाल देंगे। तो दो छोटे चम्मच हमें चीनी चाहिए होगी, तो ये चीनी ऐड कर देंगे इसमें। चीनी हमें इसमें ज़रूर डालनी है। तो इसमें मैंने नाप करके दो छोटे चम्मच चीनी डाल दी और दो छोटे चम्मच हम इसमें डाल देंगे ड्राई एक्टिव यीस्ट। तो यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच एक्टिव यीस्ट ली है। जितनी मैंने चीनी ली है उसी के हिसाब से हमने ये यीस्ट ली है। यीस्ट इस रेसिपी में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। आपको यीस्ट अच्छी क्वालिटी की लेनी है और बहुत ज़्यादा एक्सटेंडेड डेट वाली नहीं लेनी है। तो यहाँ पे आपको जो यीस्ट लेनी है वो इसी तरह से आपको चुननी है कि आपकी जो यीस्ट है वो ज़्यादा रखी हुई ना हो, एक्सपायरी तो बिल्कुल भी ना हो। और यीस्ट डालने के बाद मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसको मिक्स करने के बाद इसे हम कवर कर देंगे। कवर ज़रूर करें और इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये फूल जाए और उसके बाद हम इसे चेक करेंगे। तो यीस्ट आपको कैसे चुननी है आप अपने हिसाब से चुन सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये वाली ली है, देख सकते हैं आप, बहुत ही आसानी से मिल जाती है किसी भी ग्रॉसरी शॉप पर। तो आपको इस तरह से कोई भी यीस्ट इस्तेमाल करनी है, पर थोड़े अच्छे ब्रांड की हो। तो कम से कम यहाँ पे पंद्रह मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं यीस्ट यहाँ पे अच्छे से फूल गई है। अगर आपकी यीस्ट ऐसी नहीं दिखाई दे रही हो तो आप आगे ना बढ़ें, इस रेसिपी को यहीं पे स्टॉप कर दें, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं होगा रेसिपी बनाने का। हमारे जो बंस है वो अच्छे नहीं बन पाएंगे या बन ही नहीं पाएंगे। तो सबसे पहले हम maida को छान लेते हैं। तो maida छानने के लिए मैंने यहाँ पे एक छलनी रख दी है और इसमें 300 ग्राम हम maida छान लेंगे। तो टोटल मैंने 300 ग्राम maida लिया है। maida पे भी मैं एक ट्रिक दूंगी आपको। आपको यहाँ पे maida जो इस्तेमाल करना है वो बहुत ज़्यादा रखा हुआ ना इस्तेमाल करें, एकदम फ्रेश maida इस्तेमाल करें तो आपके बंस ज़्यादा अच्छे बनेंगे। हम इस maida को छान लेते हैं अच्छे से। यीस्ट को आपको कितनी देर तक रखना है वो आप उसे चेक कर सकते हैं। हो सकता है आपकी यीस्ट ज़्यादा टाइम ले और हो सकता है वो पाँच मिनट में ही फूल जाए, तो इस बात का भी ध्यान रखें। अब हम इसमें नमक डाल देते हैं maida को छानने के बाद। तो आधा छोटा चम्मच जितना मैंने इसमें Salt डाल दिया। अब इसको मिक्स कर देते हैं अच्छे से। तो पानी या फिर यीस्ट डालने से पहले नमक को इसमें अच्छे से हम मिला देंगे और जब इसमें Salt अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसमें एक गड्ढा बना लेंगे और इसमें हम यीस्ट डाल देंगे सारी। तो डायरेक्ट आपको इसमें ऐड कर देनी है इस तरह से।
इसके अलावा भी हमें पानी चाहिए होगा, तो ये जो हमने cup लिया था जिसमें हमने यीस्ट तैयार की थी, इसी cup में हम पानी ले लेंगे ताकि ये जो यीस्ट लगी हुई है वो भी यूज़ हो जाए इसमें। पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं क्योंकि इसमें दूध है ऑलरेडी, तो इसमें हम इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो इस टाइम पे इसको हल्के हाथों मिक्स करें। तो ये देखिए इसमें अच्छे से जो यीस्ट है वो एब्जॉर्ब हो गई है। अब हम इसमें पानी डालेंगे, तो थोड़ा-थोड़ा करके आपको इसमें पानी ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पे टोटल आधा cup पानी लिया है जिसे हम थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे। तो थोड़ा पानी डालें और इसको थोड़ा सा गूंदना स्टार्ट करें। सबसे पहले हम इसे बाइंड करेंगे और गूंदेंगे बाद में। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करें ताकि हमें पता चलता रहे कितना पानी ऐड करना है इसमें। शुरुआत में बहुत ज़्यादा चिपकेगा, लेकिन आपको इसको लगातार बाइंड करना है। तो इसमें मैंने थोड़ा-थोड़ा करके सारा ही पानी ऐड कर दिया है। टोटल मैंने आधा cup पानी डाला है। आधा cup हमने शुरुआत में दूध लिया था जब हमने यीस्ट तैयार की थी उसमें, और आधा cup ही हमने पानी लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं maida को मैंने अच्छे से बाइंड तो कर लिया है पर ये नीड नहीं हुआ है। अब हमें क्या करना है, इसे सीधा काउंटर टॉप पे रखना है। तो इसे आप स्लैब पे रख के सीधा इसको नीड कर लें। स्लैब को आप अच्छे से पहले ही साफ़ कर लें और 10 मिनट के लिए इसे हम मसल मसल के नीड करेंगे इस तरह से। हमें नॉर्मल आटा की तरह इसको नीड नहीं करना है, इसे हमें मसलना ज़्यादा है इस तरह से। ये देखिए ये धीरे धीरे सॉफ्ट होने लगेगा। आप इसे मसलते रहेंगे जितना शुरुआत में चिपकेगा, लेकिन जितना आप इसे मसलेंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएगा और चिपकना भी बंद हो जाएगा। अभी हम इस पर तेल बिल्कुल नहीं लगाएंगे, अभी हमें इसे ऐसे ही मसलना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे लगातार 10 मिनट के लिए मसल लिया है और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है और बहुत ही कम चिपक रहा है हाथों पे। अब हम इसमें तेल डालना स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए हमने इसको अच्छे से सॉफ्ट कर लिया है। अब इसमें हम तेल डाल देते हैं। तो दो बड़े चम्मच मैंने तेल लिया है। सबसे पहले हम एक बड़ा चम्मच Oil डाल देंगे इसमें, आप चाहें तो Butter भी डाल सकते हैं इसमें। तो सबसे पहले हमने एक बड़ा चम्मच तेल डाला और इसको हम अच्छे से मसल लेते हैं। तेल को इसमें अच्छे से मिला देते हैं। तो दो मिनट के लिए हमें इसे और मसलना है। तो एक बड़ा चम्मच तेल डालने के बाद एक मिनट के लिए मसलेंगे। ये देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है और चिपकना तो पूरी तरह से बंद हो गया है। और एक बड़ा चम्मच जो तेल रखा है वो भी इसमें डाल देंगे। तेल डालने के बाद बस इसे अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं और इसको अच्छे से हमें मसल देना है एक मिनट के लिए और। ऑलमोस्ट ये सॉफ्ट तो हो ही चुका है। ये देखिए बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है ये। और यहाँ पे इसका साइन देखिए, ये देखिए मैं हल्का सा इसमें एक उंगली इंसर्ट कर रही हूँ तो ये फूल के उभर रहा है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे जो डो है वो बहुत ही अच्छे से लगा हुआ है, एकदम अच्छे से सेट है। इसको हम क्या करते हैं, थोड़ा सा सेट कर देंगे। तो अभी सेट तो नहीं हुआ है लेकिन हाँ बना अच्छे से है, इसका ये साइन है।
इसको हम थोड़ा टक कर देते हैं इस तरह से। तो सारा आटा को इस तरह से इकट्ठा करें। तो इस डो को मैंने इस तरह से इकट्ठा कर लिया एक जगह पे और इसको हम इस तरह से सील करके टक कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। अभी हमारा जो मेन प्रोसेस था वो तो कंप्लीट हो गया है, लेकिन अभी हमें इसे फर्मेंट होने के लिए रखना है। तो इसे आपको एक बड़े से बर्तन में रखना होगा क्योंकि ये फूल जाएगा और डबल हो जाएगा साइज़ में। इसे हम अच्छे से कवर कर देते हैं। आप चाहें तो किसी कपड़े का इस्तेमाल करें या किसी प्लेट से भी ढक सकते हैं, लेकिन अच्छे से कवर करें। इसे हम अच्छे से रख देते हैं। सील कर दिया है मैंने इसे इस क्लिंग फ्लिंग से और इसको हम रख देते हैं एक गर्म जगह पे। तो गर्म जगह आपके घर में कोई भी हो वहीं रखें। मैं इसे कैबिनेट में रख रही हूँ, जो नॉर्मल kitchen कैबिनेट्स होती हैं उसमें रख देंगे क्योंकि वो काफ़ी गर्म रहती हैं। तो इसे हम इधर रख देते हैं, इसमें बिल्कुल भी हवा नहीं लगेगी और जितना जल्दी हो सके ये फूल जाएगा यानी फर्मेंट हो जाएगा। तो इसे हम कम से कम दो घंटा के लिए ऐसे ही रख देंगे। तब तक हम तैयार कर लेते हैं मोल्ड। तो यहाँ पे मैंने सात इंची का मोल्ड लिया है स्क्वायर वाला। आप चाहें तो राउंड में भी ये बंस बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से राउंड वाले में भी बन जाते हैं। इसको मैंने Oil से अच्छे से ग्रीस कर दिया है। Oil से ग्रीस करने के बाद आप चाहें तो इस पर Butter पेपर लगा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सूखा maida छिड़क रही हूँ। तो हल्का सा इस पर हम सूखा maida को स्प्रिंकल कर देंगे। तो सूखा maida डाल देने से जो बंस है हमारे अच्छे से इसमें से निकल जाएंगे। और जितना भी ये एक्सेस maida है इसे हम इस तरह से डस्ट कर लेते हैं और बाहर निकाल देंगे। तो सारा एक्सेस maida मैंने निकाल दिया इसमें से और ये जो हमारा मोल्ड है तैयार हो गया है। इसे हम रख देते हैं साइड। और अब हम चेक करेंगे, दो घंटे हो चुके हैं तो चेक कर लेते हैं हमारा डो कितना फूला है। तो कम से कम मैंने इसे दो घंटा के लिए रखा है। डिपेंड करता है कि कैसा मौसम है, जैसे मौसम रहेगा उसके हिसाब से फूलता है। तो अभी गर्मियाँ हैं तो थोड़ा जल्दी फूल जाएगा ये, सर्दी में हो सकता है थोड़ा टाइम ले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी मैंने पहले हवा निकाली और इसे दो मिनट के लिए वापस से हम नीड कर लेंगे। तो इस टाइम पे आप Oil ना डालें, इसे ऐसे ही मसल लें। तो हल्का सा मैंने दो मिनट के लिए इसे और मसल लिया है। ये देखिए डो हमारा कम्प्लीटली तैयार है इसके बंस बनाने के लिए। तो ये देखिए इस बंस बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसे हम एक चॉपिंग बोर्ड पे रखेंगे। इस तरह से इसे स्मूथ कर लें पहले, जितना हो सके पहले आप इसे स्मूथ कर लें ताकि जब हम बंस बनाएं तो उसमें क्रैक्स ना आए बिल्कुल भी। तो इस तरह से मैं पहले इसे स्मूथ कर लूँगी और इसे हम डिवाइड कर देंगे। अगर हम इसको डिवाइड करके इसके बंस बनाएंगे तो जो हमारे बंस है ना वो इक्वल बनेंगे और अच्छे बनेंगे। तो पहले हम इसे तीन पोर्शन में डिवाइड कर देंगे। तो जो डो के पोर्शन्स हैं वो सेम कट करें, यानी इक्वल साइज़ के कट करें। ये देखिए हमने तीन पोर्शन्स कर लिए हैं। अब हम एक फर्स्ट पार्ट उठाएंगे, इसको थोड़ा सा हम फ्लैट कर लेंगे इस तरह से और इसके भी तीन भाग कर देंगे।
तो पहले हमने एक डो के तीन भाग करे, फिर उन तीन भाग के और तीन भाग कर देंगे। इस तरह से जो आपके बंस हैं वो इक्वल बनेंगे और अच्छे बनेंगे। तो यहाँ पे पहले मैं पहला पोर्शन उठाया है मैंने और इसको हम इस तरह से टक कर लेंगे। तो पूरा जितना भी डो था हम एक नीचे की तरफ लेके जाएंगे इसको, जिस तरह से मैंने आपको शो किया, और नीचे वाले हिस्से को हथेलियों की मदद से स्मूथ कर देंगे। और ये देखिए हमारा एकदम परफेक्ट बन बन के रेडी हो गया है, एकदम अच्छा शेप में आ गया है ये। इसी तरह से बनाना है और सीधा हम इसे सेट कर देंगे इस मोल्ड में। उसी मोल्ड में रखें जिसे हमें, जिसमें हमें बेक करना है बन को, और कहीं नहीं रखें क्योंकि ये बहुत ही जल्दी जल्दी फूलने लगते हैं और अपना सेट होने लगते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दूसरा वाला भी मैंने इसी तरह से बना लिया और ये लास्ट वाला भी मैं दिखा रही हूँ आपको। इस तरह से आपको इनको फ्लैट करना है ऊपर से और नीचे की तरफ लेके जा करके इनको स्मूथ कर लेना है। ये देखिए हथेलियों की मदद से, है ना, बहुत आसान, देखने से ही पता चल रहा है कितना आसान है। बस एक दो बार आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इनको आपको प्रेस करते हुए नहीं बनाना है बिल्कुल भी। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट हाथों से और अच्छे से हमने इसको बना लिया है और सारे जो बंस हैं मैंने इसमें सेट कर दिए हैं। ये देखिए, और बंस बहुत ही जल्दी जल्दी फूलने लगे हैं। इसे हम 40 से 45 मिनट के लिए काउंटर टॉप पे ही रख देंगे ताकि ये और अच्छे से फूल जाएं और उसके बाद ही इन्हें बेक करना है, तुरंत बेक नहीं करना है इनको। तो डिपेंड करता है कैसा मौसम है उसके हिसाब से ही ये फूलना स्टार्ट होते हैं। तो मुझे कम से कम 45 मिनट लगे हैं। अगर आपके बन और टाइम ले रहे हों तो और उन्हें छोड़ सकते हैं, एक घंटा भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे ये अच्छे से फूल गए हैं। तो सबसे पहले इन्हें बेक करने से पहले हम इनके ऊपर अप्लाई कर देते हैं थोड़ा सा Milk. तो मैंने ये Milk लिया है, इसे हम ब्रश की मदद से लगाएंगे। तो इसे हम Milk वॉश भी बोलते हैं। इनके ऊपर Milk लगाने से इनका जो कलर है वो बहुत अच्छा आता है। तो बस आपको Milk लेना है और ब्रश की मदद से इन पे हल्का हल्का अप्लाई करना है। बहुत हल्के हाथों से करें, नहीं तो बन की जो शेप है ऊपर से ख़राब हो जाएगी। अब हम इसे सीधा बेक कर लेते हैं। ये बेक करने के लिए बिल्कुल तैयार है। कढ़ाई को हम प्रीहीट करेंगे पहले। तो मैंने एक स्टैंड रख दिया है। कढ़ाई आपको हैवी इस्तेमाल करनी है और बड़ी और खुली इस्तेमाल करनी है। तो इसको हम 10 मिनट के लिए अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। कढ़ाई जब गर्म हो जाएगी 10 मिनट बाद, फिर हम इस स्टैंड के ऊपर इस मोल्ड को रख देंगे। मोल्ड बस ऊपर रहना चाहिए कढ़ाई से। अब हम इसे अच्छे से कवर कर देते हैं। जिससे भी आप कवर करें वो थोड़ा हैवी होना चाहिए ताकि ये अच्छे से कवर रहें। शुरुआत के पाँच मिनट हम इसे हाई फ्लेम पर बेक करेंगे। जैसे ही पाँच मिनट हो जाएंगे गैस को हम लो टू मीडियम कर देंगे और कम से कम बीस मिनट के लिए और बेक करेंगे। इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इनको बेक होने में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं शुरुआत के पाँच मिनट हमने हाई फ्लेम पर बेक किया और बीस मिनट इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर बेक किया। तो टोटल हमने पच्चीस मिनट बेक किया है और बन हमारे बहुत ही अच्छे से बेक हो गए हैं। बाहर निकाल कर थोड़ा सा इन्हें ठंडा होने देंगे। तो अभी ये ज़्यादा ठंडे नहीं हुए हैं, मैं इन पे हल्का सा Butter लगा रही हूँ। Butter लगाने की वजह से ये बहुत ही शाइनी हो जाते हैं, दिखने में और खाने में दोनों में ही अच्छे लगते हैं। तो हल्का सा आप चाहें तो इस पर Butter लगा सकते हैं।
Butter लगाने के बाद इनको हम थोड़ा ठंडा होने देंगे ताकि हम इन्हें निकाल सकें। उसके बाद आप इसे आसानी से निकाल सकते हैं इस तरह से। देखिए बहुत ही आसानी से निकल गए हैं और आप देख सकते हैं कितने स्पॉन्जी बने हैं, कितनी अच्छी इनकी जालियाँ आई हैं और एकदम परफेक्ट बने हैं। ये देखिए, आप भी एक बार इस लदी पाव की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको भी इसे बनाने में भी मज़ा आएगा और खाने में तो मज़ा ही आ जाएगा। तो फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ और सारी tips एंड ट्रिक्स को ज़रूर फॉलो करें एकदम परफेक्ट पाव बनाने के लिए।